Hello students, <clears throat> a very good morning to all of you. Welcome to EVS class. बच्चों, आज मैं आपको कुछ good manners and habits के बारे में बताऊंगी। ये, ये जो chapter है ये आपकी बुक का नहीं है, इसलिए आप परेशान मत होइएगा। बस आप, मैं जो बोल रही हूँ आप उसको सुनिए और उसको फॉलो करिए, ठीक है। तो good manners क्या होता है, good manners क्या होता है, हैबिट क्या होती है। Good manners की आप अच्छी आदतें, ठीक है। हमारी, हम हर किसी को अच्छी आदतों को अपनाना चाहिए, हाँ, और अच्छे तरीके से रहना चाहिए, ठीक है। तो आइए हम लोग जानते हैं। All the teachers praise Shubhra. सारे टीचर्स शुभ्रा को प्रेज करते थे। They should, they say that Shubhra is a well mannered girl, मतलब बिल्कुल संस्कारिक लड़की थी। She is, she has good habits, और उसके साथ बहुत सारी अच्छी आदतें थी। All of us can learn good habits and to good, to be good children. हम सबको लर्न करना चाहिए कि अच्छी आदतों को कैसे हम सीखें और ताकि हम एक अच्छा बच्चा बन सकें। We can learn good habits at home and school. और हम अपने घर से गुड हैबिट्स सीखते हैं और अपने स्कूल से सीखते हैं। Okay, see Shubhra is getting prize from her principal. We should respect our elders and teachers. हमेशा अपने टीचर्स को रिस्पेक्ट करना चाहिए, अपने बड़ों को रिस्पेक्ट करना चाहिए। Always wish them good morning और when ever you meet them, हमेशा उनको गुड मॉर्निंग विश करना चाहिए और जब भी हम उनसे मिले तब हमको उन-, उनको विश करना चाहिए। We should say thank you when you, when someone gives us something. और जब हमें कोई कुछ देता है तो हमें उसको thank you भी बोलना चाहिए। We should say please if we want something from someone. हमें प्लीज़ बोलना चाहिए जब हमें कुछ किसी से चाहिए होता है कि प्लीज़ हम, मुझे ये चाहिए। और we should say sorry if we do something wrong और हर्ट समवन। हमें सॉ-, हम सॉरी बोलते हैं जब हम किसी के साथ कुछ गलत करते हैं या किसी को कुछ हर्ट करते हैं। और हमेशा हर किसी से पोलाइटली, सॉफ्टली बात करनी चाहिए, ठीक है। We should use word excuse me, और हमेशा एक्सक्यूज़ मी वर्ड यूज़ करना चाहिए। जैसे हम किसी से बात कर रहे हैं, हमें छींक आ गई, तब हमें एक्सक्यूज़ मी यूज़ करना चाहिए। We should be punctual, we should do our work on time. हमेशा पंचुअलिटी के साथ काम करना चाहिए, अपने समय पे अपना काम करना चाहिए। We must keep our things like bag, school shoes, water bottles, books, toys etcetera in place.
अपनी चीज़ों को, अपने सामान को, अपने खिलौनों को, अपने बुक्स को, बैग्स को हमेशा अपनी जगह पर रखना चाहिए, इधर उधर फेंकना नहीं चाहिए। We should go to bed early at night and wake up early in the morning. और हम लोगों को अर्ली सोना चाहिए और अर्ली उठना चाहिए, जल्दी सोना चाहिए और जल्दी उठना चाहिए सुबह। We should always stand in the queue and wait for our turn. हमेशा क्यू में खड़े होना चाहिए और अपने जब भी टर्न आए उसी समय अपना आ, काम करना चाहिए। आपको जल्दीबाजी हड़बड़ हड़बड़ नहीं करना चाहिए। We should not push each other और कभी भी किसी को धक्का नहीं देना चाहिए। We should throw waste in the dustbin और डस्टबिन में ही कूड़ा फेंकना चाहिए, ठीक है। We should not spit on the road और रोड पर कभी भी थूकना नहीं चाहिए। रोड पे थूकने से जो हमारे मुंह से जर्म्स हैं या फिर कुछ भी हैं वो रोड पे गिरेंगे, फिर वो पैर से इधर उधर होंगे। ये बहुत ही बैड मैनर्स है। डस्टबिन में कूड़ा डालना चाहिए, स्पिट नहीं करना चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं, पान वान खा के इधर उधर थूक देते हैं, वो कितना गंदा सरफेस हो जाता है, तो इसीलिए थूकना नहीं चाहिए। We should not tease animal और एनिमल को कभी भी चिढ़ाना नहीं चाहिए, उन्हें मारना नहीं चाहिए, उन्हें समय पे उनका पूरा ध्यान रखना चाहिए, उन्हें समय समय पर उनको खाना देना चाहिए। तो इस तरीके की चीज़ों को हमेशा फॉलो करनी चाहिए, ओके। तो ये रहे कुछ good manners जो कि शुभ्रा नाम की एक लड़की है उसके अंदर है। बच्चों, आप सब अच्छे बच्चे हैं तो अच्छे मैनर्स को अपनाइए और अच्छी आदतों को सीखिए, ठीक है, जिससे आप अच्छे रहेंगे तो हम सब कुछ आप अच्छे रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, हेल्दी फूड खाएंगे, जंक फूड नहीं खाएंगे, तो आप हमेशा हेल्दी कहलाएंगे और हमेशा good manners में रहेंगे, ठीक है। तो good manners में ये भी होता है कि हमें हमेशा हेल्दी फूड खाना चाहिए, ये नहीं कि हमें जब जो मन की हम वो खाएं। तो स्टूडेंट्स, I hope that आपको समझ में आया होगा कि कैस-, कैसे है, हेल्दी होना है, कैसे good manners को फॉलो करना है। Okay students.